आंत्रिक सुरच्छा के लिए खत्रे को देखते हुए पाकिस्तान के साथ नियंत्रण रेखा के जरिये होने वाले ब्यापार पर रोक के फैसले को उचित ही कहा जाएगा लेकिन यह एक सवाल तो है ही कि क्या इस आसाय की सूचनाएं अभी मिली कि ब्यापार की आर में पाकिस्तान से हत्यार नकली करंसी मादक पदात आधी भेजे जा रहे थे यह सवाल इस यह क्योंकि एक अरसे से यही माना जा रहा था कि पाकिस्तान भारत से ब्यापार बहाने तबाही का समान भेजने में लगा हुआ है क्या या अच्छा नहीं होता कि सीमा ब्यापार को तब ही बंद करने का फैसरा कर लिया जाता जब पाकिस्तान को तरजी ही राश्ट के दरजे से वन्चित किया गया था यह काम जम्मू कस्मीर में चुनाओ परकिया सुरू होने के पहले भी किया जा सकता था क्योंकि इसकी आसंका पहले से थी की पाकिस्तान घाटी में चुनाओ परकिया को बाधित और प्रभावित करने का काम कर सकता है यह ठीक नहीं कि इस आसंका के बावजूद पाकिस्तान से सीमा ब्यापार बंद करने का फैसला तब लिया गया जब राज में मद्दान के दो चरण निकल गए कम से कम अब तो यह देखा ही जाना चाहिए कि जम्मू कस्मीर में कोई ऐसा छिद्र सेस ना रहे जिसका घाटी के अलगावादी और आतंकवादी लाव उठा सकें इस मामले में गहन समिच्छा इसलिए जरूरी है क्योंकि घाटी में पाकिस्तान परस्त तत्तों की तादाद कम होती नहीं दिख रही है आखिर इसका क्या मतलब पाकिस्तान के इसारों पर केवज उसके ही हितों के लिए काम करने वाला संगठन हुर्यत कानफरेंस ने किसी रूप में अभी भी सक्री है आखिर इस संगठन की सक्रियता से भारत के हितों की पूर्ती कैसे हो रही है जितना जरूरी यह है कि घाटी के पाकिस्तान परस्त तत्तों के खिलाब सक्ती बरती जाए उतना ही यह भी कि वहां के अमन पसंद और भारत समर्थक लोगों का भरोसा जीता जाए कस्मीर के आप लोगों तक पहुँच बनाने की आवस्यता इसलिए है क्योंकि वहां के नेताओं से अधिक उम्मीद नहीं है क्या या किसी से छिपा है कि महभूबा मुक्ती अलगावादियों वाली भासा बोलने में लगी हुई है यह आवस्यता ही नहीं अनिवाद है कि जम्मू कस्मीर को पटरी पर लाने के लिए वहां जो भी कदम उठाए जाने हैं वे एक साथ उठाए जाए वे चाहे पाकिस्तान पर लगाम लगाने संबंधी हो या फिर घाटी के लोगों में भरोसा जगाने संबंधी इसका कोई आउचित नहीं की रुक रुक कर छोटे बड़े फैसले लिये जाते रहे पाकिस्तान जब तक कस्मीर में दखर देने में समथ रहेगा तब तक वह भारत को तंग करता रहेगा हैरानी नहीं कि सीमा ब्यापार बंद होने के बाद वह जम्मू कस्मीर की सुरच्छा संबंधी अन्य कमजोरियों का लाब उठाने की कोशिस करें भारत सरकार को इससे भी परचित होना चाहिए की पाकिस्तान केवन कस्मीर में ही दखर देने की कोशिस नहीं करता बलकि वह सेस भारत में भी यही करने की कोशिस करता है पाकिस्तान प्रधान मंत्री इमरान खान का हालिया बयान इसका सबूत है कि पाकिस्तान भारत की चुनाव प्रक्रिया को प्रभाबित करना चाह रहा है कुछ समय पहले इमरान खानयाबी नसीहत दे रहे थे कि भारत में मुसल्मानों के साथ किस तरह बिवहार किया जाना चाहिए मुख्यमंत्री योगी आदितनात ये किसी दलित के घर भोजन करते हैं तो उनके राजनेतिक बिरोधियों को तकलीफ होती है उन्हें डर लगता है कि ऐसा करके भाजपा और संग परिवार के पदालिकारी उनके वोट बैंग पर डोले डाल रहे हैं उत्तर प्रदेश की राजनेति का संकट है कि कई दसकों से पच्छ विपच्छ का पराधर्म एक दूसरे की टांग खीचना मात्र है राजनीतिक डल वोट बैंग के सिवा कुछ सोचते ही नहीं इसलिए जब कोई संत या मुख्यमंत्री या समा सेवी किसी दलित के घर भोजन करता है तो इन डलों को इससे भी वोट बैंग सियासत नजर आती है जो तल डलितों के रहनुमा होने का दावा करते हैं या योगी आदे तनात के डलित के घर भोजन करने पर नाक भाउं सिकोडते हैं उन्हें अपने गिरेबान में जھाक कर देखना चाहिए की उन्होंने किसी गरीब के आंगल में जमीन पर बैठ कर कितने बार भोजन किया उत्तर भारत में दलित जातियों ने सदियों तक बे इंतिहां प्रतार्णा झेली इसके सामाजिक दुस्पैड़ां विविर सक्ल में सामने है यद इस परिविर्ति को सिर्फ कानून के बजाए जीवन सैली के इस्तरपन नियंतित नहीं किया गया तो सामाजिक विखंडन बढ़ता ही जाएगा इस दिश्टी से उन जातियों के साथ सदभाव पूर्ण विवहाद जरूरी है जिन्हें अच्छूत मानकर उनके मौलिक अधिकारों से भी बंचित रखा गया संतों और संग परिवार को स्रेय दिया जाना चाहिए कि उन्होंने पिछली सदी के अंतिम दसक में यह अभियान जोरदार ढंग से सुरू किया उस समय वाराणसी में डोम राजा के घर संतों और हिंदू नेताओं का भोच इस अभियान में मील का पत्थर माना जाता है इसके बाद यह प्रथा बन गई की अधिकतर संत और हिंदू धर्माचार्य अपने प्रवास के दवरान किसी दलित बंधु के परिवार में अन जल गरहन करने लगे योगी आदितनात का आवर्ध्या में महाबीर के गर बोजन करना इसी परंपरा का निर्वहन है उनके गुरु महंत अवेदनात भी ऐसा करते थे पर चुनावी मौसम होने के काराण इस पुन परवित्य को सियासी चसमे से देखा जा रहा है इसकी आलोचना करने के बजाए सभी बड़े नेताओं को इसका अनुसरन करना चाहिए जब कोई ख्याती लवध हस्ती किसी दलित गरीब के घर जमीन पर बैठ कर भोजन करती है तो उस परिवार का गर्व बढ़ता है यदि यह सियासत है तो ऐसी सियासत वंदनी है